Delhi समेत पूरे उत्तरभारत में बारिश ने तबाही मचा दी है। सड़कें स्विमिंग पूल में तब्दील हो गई हैं। पार्किंग में खड़ी गाड़ियां पूरी तरह पानी में डूब चुकी हैं। ट्रांसपोर्ट सिस्टम पूरी तरह बैठ गया है। कई शहर में तो हालात काफी बिगड़ चुके हैं। घर, मकान, दुकान सब पानी में डूब चुके हैं। इस बार तो बारिश कुछ ज्यादा हुई है। कई जगहों पर तो बारिश ने कई सालों का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। भले ही बारिश इस साल ज्यादा हुई हो, मगर तबाही की कहानी हर साल की है। इसके पीछे बड़ी वजह है कि सिटी प्लानिंग ठीक से नहीं हुई। शहरों में पानी भरने की कई वजह बताई जा रही हैं। नालों की सफाई नहीं होना, ड्रेनेज सिस्टम ठप होना। यही नहीं, आपने कई बार गौर किया होगा कि सड़कों की सफाई के दौरान नाली में कचरा फेंक दिया जाता है, जिसकी monsoon के पहले सफाई भी नहीं की जाती और बारिश के दौरान ये नालियां जाम रह जाती हैं, जिसकी वजह से सड़कों का पानी बाहर नहीं निकल पाता। लेकिन ये छोटी छोटी वजहें हैं। सबसे बड़ी वजह है खराब सिटी प्लानिंग, पानी की निकासी के पर्याप्त व्यवस्था का ना होना, बेतरतीब बसावट, आबादी के हिसाब से बुनियादी व्यवस्था की कमी, तंग और संकरी गलियां और ओपन स्पेस की कमी। ऐसे में जब मूसलाधार बारिश होती है तो पानी निकलने की जगह नहीं बच पाती और यही पानी घरों के अंदर घुस जाता है। तो हम इसे दो उदाहरण से समझ सकते हैं। Delhi के एक तरफ नोएडा है तो दूसरी तरफ है गुड़गांव। Delhi एनसीआर का पूरा ये इलाका माना जाता है। गुड़गांव की ही बात कर ले तो सड़कें हर साल एक दो बारिश में ही डूब जाती हैं, क्योंकि शहर में चमचमाती गगनचुंबी इमारतें हैं, मगर ज्यादातर सड़कों के किनारे ड्रेनेज सिस्टम नहीं है। पूरे शहर में सीवेज की व्यवस्था भी नहीं है, जबकि नोएडा में शायद ही कभी पानी जमा होता हो और इस बार के रिकॉर्ड तोड़ बारिश में भी वहां उतना पानी जमा हुआ नजर नहीं आया। हर सड़क के किनारे नालियां हैं और दिलचस्प बात यह भी कि नोएडा को सरकार ने प्लानिंग के साथ बनाया है, जबकि गुड़गांव का ज्यादातर विकास निजी बिल्डरों ने किया है, जिन्हें सिटी प्लानिंग से नहीं बल्कि अपने मुनाफे से मतलब है। आपको यह भी बता दें कि साल 1975 में फ्लड प्लेन जोनिंग कानून के लिए एक मॉडल ड्राफ्ट बिल केंद्र सरकार द्वारा सभी राज्यों को भेजा गया था। कुछ राज्य जैसे कि मणिपुर, राजस्थान ने भले ही इस पर कानून बनाया हो, लेकिन इसे अब तक प्रभावी रूप से लागू नहीं किया गया। कई राज्यों ने इस पर कोई कानून बनाने से भी मना कर दिया, तो कुछ राज्यों ने कानून बनाने को लेकर हामी तो भरी, लेकिन अभी तक उस पर अमल नहीं किया गया। इस ड्राफ्ट इस जो मॉडल ड्राफ्ट है उसके मुताबिक शहर जो है वो फ्लड प्लेन में कुछ जोन या फिर क्षेत्र चिन्हित उनके मुताबिक किए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए किसी राज्य में zone one, zone two, zone three है और इनमें से ऐसा क्षेत्र जहां आने की संभावना ना के बराबर होती है। जोन थ्री में बाढ़ आने की बहुत ज्यादा आशंका होती है। ऐसे में जोन वन में तो विकास कार्य संबंधी ज्यादा प्रतिबंध नहीं होंगे, लेकिन जोन थ्री में विकास कार्य संबंधी कई नियमों का पालन करना होगा और इससे भारी बारिश से नुकसान वाले होने वाले नुकसान को रोकना काफी आसान हो सकता है। आइए इसी पे करते हैं चर्चा की शुरुआत। हमारे साथ है दो खास मेहमान, परिचय करा देते हैं।
जाने माने टाउन प्लानर राजीव मिश्रा, जो कि sir J J college of architecture के प्रिंसिपल भी हैं, और साथ ही दिल्ली के टाउन प्लानर दीक्षु कुकरेजा हमारे साथ हैं। दोनों ही experts का बहुत धन्यवाद हमारे साथ इस बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा में शामिल होने के लिए। साल दर साल वही कहानी, और चाहे देश की राजधानी हो या फिर देश की आर्थिक राजधानी, ये हाल देखकर बहुत ही अचंभा होता है और बहुत ही अफसोस होता है। इसलिए सबसे पहले आ, मैं राजीव जी आपसे जानना चाहती हूं, आखिरकार खामियां कहां पर हैं? हम दिल्ली की हालत देख रहे हैं, हम मुंबई की हालत फिर से वैसे ही देख रहे हैं, क्यों साल दर साल वही कहानी?
देखिए, मैं समझता हूं कि बम्बई शहर में फ्लडिंग होना एक बड़ी बात होती है, क्योंकि ये सिटी समुद्र को छू कर है। यहाँ पर हर साल हर साल फ्लडिंग होती है। इसके लिए म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ मुंबई को फ्लड मैपिंग जोन बनाना बहुत जरूरी होता है, जिसकी वजह से जो पानी कलेक्ट होता है, जो स्टॉर्म वाटर ड्रेन से नहीं जा पाता, उसको पंप आउट करके फ्लडिंग नहीं होने के लिए कार्रवाई की जाती है। लेकिन हर साल हम देखते हैं कि उसी जगह हर साल फ्लडिंग होती है, जिसके ऊपर विशेष ध्यान देने के बावजूद उस पर कार्रवाई नहीं हो पाती। ये सिटी प्लानिंग का दोष तो है ही, लेकिन सिटी प्लानर्स को अगर मौका दिया जाए कि इसका ऑल्टरनेटिव प्लान बनाकर फ्लड मैपिंग जोन देके एक प्रॉपर कमिटी बनाकर इसके ऊपर अगर कार्रवाई की जाए तो इसका हल निकला जा सकता है। लेकिन निकालने के लिए हल इतना मेहनत का काम है, ऐसा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को लगता है, इसलिए इस पर ज्यादा ध्यान दिया नहीं जाता। मैं समझता हूं कि ये संभव है, फ्लडिंग बचाने से ट्रैफिक का भी प्रॉब्लम सॉल्व होता है, क्योंकि ट्रैफिक अटक जाने से पूरा शहर रुक जाता है। इसलिए मैं समझता हूं कि फ्लडिंग मैपिंग जोन करके ही इसका निवारण हो सकता है।
हम्म तो आप कह रहे हैं कि फ्लड मैपिंग जोन से इस बड़ी समस्या का निवारण किया जा सकता है, लेकिन ये शायद उतना आसान ना हो जितना लग रहा है, क्योंकि इसमें मल्टी लेवल अप्रोच की जरूरत है, क्योंकि हर जगह से इसमें हमें आ, साथ चाहिए सबका, सबसे इंपॉर्टेंट है सर। मैं दीक्षु जी के पास भी जाऊंगी। सर, मुंबई में तो मूसलाधार बारिश होती है हर साल, हम तस्वीरें हमेशा दिखाते हैं, मुंबई डूब गई, पानी पानी हो गई, सड़कें सैलाब में तब्दील हो गई। दिल्ली को क्या हो गया? सीएम कहते हैं कि दिल्ली बनी नहीं है इतनी बारिश के लिए। क्या हम सिर्फ इसी पर दोष मढ़ सकते हैं क्योंकि बादल इतने बरसे इसलिए दिल्ली डूब गई? क्या और कोई रोल नहीं है इसमें?
नहीं स्वाति, इसमें ऑफ कोर्स ये सब चीजें तो बातें करने वाली हैं, बट द रियलिटी इज कि हर चीज का सोल्यूशन है। अभी जैसे राजीव जी ने बताया, मुझे याद है बहुत साल पहले से हम सुन रहे हैं कि मुंबई शंघाई की तरह बेहतरीन हो जाएगा, और दिल्ली की तो बात ही हमेशा वर्ल्ड क्लास सिटी की तरह की जाती है, और ये वर्ल्ड क्लास सिटी में ये हो जाना, जिस तरीके की तस्वीरें आप दिखा रहे हैं, ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट डेवलपमेंट है और हर साल यही तस्वीरें देखने को मिलती हैं दिल्ली में। इसका मैं आपको सिंपल एक चीज बताएँ कि अनलाइक बॉम्बे का, जैसे अभी इन्होंने टोपोग्राफी राजीव जी ने बताई, दिल्ली की तो इतनी फॉर्चुनेट टोपोग्राफी है कि यहाँ पे अरावली हिल्स है, और जैसे आप रिज एरिया भी देखते हैं जहाँ राष्ट्रपति का मकान है और बाकी एरिया रिज का आप देखते हैं, तो पूरी एक नेचुरल ढलान है यमुना रिवर की तरफ। तो हमारी सिटी के अंदर natural drainage, natural topography already exist करती है दिल्ली में। अब ये जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं फ्लडिंग को लेके, इसका वजह जो है बड़े सिंपल रीजंस हैं अगर आप इसको एनालाइज करें। एक तो है कि हम ईयर बाय ईयर Delhi में जो डेवलपमेंट करते जा रहे हैं, इसका जो ग्रीन कवर है, जितना जमीन सॉफ्ट एरिया होती थी, मिट्टी होती थी, उसको हमने ट्रांस, ट्रांसलेट कर दिया इनटू कंक्रीट प्लानिंग। सड़कें वाइड हो गई हैं, हर जगह हार्ड पेविंग आ गई है, तो उसकी वजह से जो पानी एब्जॉर्ब हो जाता था अर्थ में वो अब कम हो गया। उसके अलावा जैसे आपने बताया ड्रेनेज सिस्टम्स, नालियां चोक होना वगैरह, चलो वो सब चीजें तो हम देखते हैं and they are very easily doable solutions also, लेकिन मल्टीट्यूड ऑफ अथॉरिटीज जो दिल्ली में है ये एक और प्रॉब्लम है। कॉन्स्टेंटली आप देखेंगे डिबेट शुरू हो जाती है कि ये प्रॉब्लम एमसीडी की है कि एनडीएमसी की है कि डीडीए की है कि पीडब्ल्यूडी की है, इस तरीके की हर साल यही डिबेट सुनने को मिलती है। लेकिन इसमें रियलिटी ये है कि आज की डेट में monsoon हमें समझना चाहिए, हमारे देश भर के लिए ये एक बून है, ये एक नेचुरल ब्लेसिंग है जिसके बिना तो हमारा देश तबाही की ओर बढ़ सकता है, क्योंकि यहीं पे तो हर साल हमें इतना वाटर मिलता है, चाहे वो फार्मर्स को हो चाहे वो सिटीज में हो। तो ये वाटर के लिए मेरी बिलीफ ये है कि एक इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट पॉलिसी आनी चाहिए, कंट्री वाइड भी और सिटी वाइड भी, ताकि ये इसमें इतने तरीके हैं सॉल्व करने के प्रॉब्लम कि हमें नेचुरल वाटर रिजर्वॉयर्स क्रिएट करने चाहिए। जहां पे हमारी लेक्स हैं, दिल्ली में बहुत सारी लेक्स हैं, बहुत सारे डिप्रेशंस हैं, वहां पे पानी कैसे स्टोर किया जाए, आरडब्ल्यूएस को इन्वॉल्व करके जो कॉलोनी के पार्क्स हैं उसके अंदर रेन वाटर हार्वेस्टिंग करके और वाटर रिजर्वॉयर्स क्रिएट किए जा सकते हैं।
हम्म
तो ये सारे तरीके हैं जिससे ये पानी बजाय ऐसे सड़कों पर इकट्ठा हो रहा है, ये पानी तो हमारे लिए पूरे साल भर के लिए, बाकी साल के लिए ये एक एसेट बन सकता है।
राइट सर। हम्म
आपको पता है अभी छह महीने बाद हम बात करेंगे कि Delhi is going to become the driest city in the world.
हम्म हम्म
यहाँ पानी नहीं है पीने का बच रहा, सब सॉइल वाटर सारा रिसीड कर रहा है।
हम्म
तो ये कैसा कि किसी समय साल में हम कहते हैं कि फ्लडिंग हो गई इस शहर में, किसी समय हम कहते हैं कि शहर सूख रहा है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे कहीं ना कहीं प्लानिंग में भी प्रॉब्लम है, इसकी जो अथॉरिटीज एंड अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ पे प्रॉब्लम है। और एक और चीज यहाँ पे जो देखने वाली है कि हम बना तो लेते हैं ये चीजें, मेंटेन नहीं करते।
आपने भी पॉइंट आउट किया है दीक्षु दीक्षु सर, और मैं आपके पास सर फिर से आती हूँ क्योंकि इन पॉइंट्स को और भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राजीव जी ने बताया यहाँ पर कि फ्लड मैपिंग जोन होना चाहिए। सर 1975 का फ्लड प्लेन जोनिंग कानून भी बनाया गया, इसका ड्राफ्ट जो आया, जो हम अपनी रिपोर्ट में भी बता रहे थे, उसको वो कभी लागू ही नहीं हो पाया, मतलब अमली जामा भी उसको पहनाया नहीं गया। तो मतलब जब आपके पास कानून भी है, उसका ड्राफ्ट भी तैयार किया गया, वो अगर लागू नहीं हो पाया तो अब उसमें और क्या किया जा सकता है? आप थोड़ा सा फॉरवर्ड लुकिंग अगर समझे राजीव सर आपसे, हम तो शहर, बड़े शहरों की बात करें, मिलेनियल सिटी गुड़गांव, बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें वहाँ पर है, लोग रह तो रहे इमारतों में, लेकिन नीचे शायद उनको तैर कर जाना होगा अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियों में। और डीएलएफ जैसे बड़े बिल्डर ने गुड़गांव सिटी को बिल्ड किया। तो बड़े शहरों का यह हाल है, तो छोटे शहरों का तो और भी ज्यादा बुरा हाल है। क्या कुछ गुंजाइश है बेहतरी की? क्या Town Planning में ऐसा कुछ किया जा सकता है जिससे कि ये जो बिगड़ गए हालात उसको Town Planning से सुधारा जा सके?
एक्चुअली Town Planning की जो भी मात्रा में प्लानिंग होती है वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अप्रूवल से ही होती है। बिना अप्रूवल के आप प्लानिंग इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि लोकल गवर्नमेंट, जैसे municipal corporation of any city को क्लाइमेट चेंज बड़ा सीरियसली तरीके से लेना होगा। वो क्लाइमेट चेंज को बड़ा कैजुअली लेते हैं। उनको ऐसा लगता है क्या है, अगर फ्लड है तो थोड़ी देर में निकल जाएगा पानी, उसमें क्या है। लेकिन उसकी वजह से जो दिक्कतें होती हैं, जिसकी वजह से जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर प्रॉब्लम होता है, जिसकी वजह से शहर रुक जाता है, वो गंभीरता से नहीं लिया जाता। ट्रैफिक वाला बोलता है ये वाटर मैनेजमेंट का काम है, वाटर मैनेजमेंट बोलता है ये रोड डिपार्टमेंट का काम है, जिसकी वजह से कोई जवाबदारी नहीं लेता। तो एक जवाबदारी निश्चित करने वाली एजेंसी हमको निर्धारित करनी होगी। और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में दो कर, दो तरह के पावर्स होते हैं, एक होता है डिस्क्रिशनरी पावर्स और एक होता है ऑब्लिगेटरी पावर्स। ऑब्लिगेशन होना चाहिए म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का कि अगर आपके शहर में फ्लड होता है तो ये आपके लिए शर्मनाक बात है, ये हमारे शहर को रोकता है, शहर की इकोनॉमी को रोकता है। और फ्लड को जब तक आप सीरियसली नहीं लेंगे, और जैसे कि दीक्षु जी ने बताया वाटर रिजर्वायर में इसको हम स्टोर नहीं करेंगे, जिसका इस्तेमाल हम बाद में कर सकें सब सॉइल वाटर कोई लेवल बनाने के लिए, तब तक इसको सीरियसनेस से नहीं लेगा। मुझे तो ऐसा लगता है कि शहर के म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को फाइन लगाना चाहिए कि अगर अगली बार इस जगह वापस फ्लडिंग हुई तो इसमें कहीं ना कहीं आपको इसका मूल्य मापन कर कर फाइन देना होगा। जब तक हम उनको इस मामले में जवाबदार नहीं ठहराएँगे तब तो वो ऐसे ही चलता रहेगा। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कोई कानून होना चाहिए कि अगर किसी भी शहर में फ्लड हुआ, किस कारण से हुआ, उसका निर्धारण अभी करें ताकि बाद में नागरिक को इस बात की कोई परेशानी ना हो।
बिल्कुल सर। सर मैं दीक्षु जी आपसे जानना चाहूँ, Delhi से बहुत दूर नहीं है, चंडीगढ़ की हम बात करते हैं, चंडीगढ़ को बहुत ही ज्यादा प्लान्ड सिटीज में माना जाता है, तो वहां पर ऐसा क्या खास हुआ है, वहां पर ऐसा क्या अलग Town Planning में किया गया है जो हम देश की राजधानी जैसे Delhi या मुंबई में नहीं कर पाए और चंडीगढ़ और बाकी इन छोटी टीयर टू सिटीज में कर पाए हैं, उसको करने में सफल हो पाए हैं? क्या सीख ले सकते हैं हम ऐसी सक्सेसफुल एग्जाम्पल से?
ये बहुत अच्छा सवाल है आपका स्वाति, because इसी देश में ऐसे एग्जाम्पल्स हैं ना, जैसे आप चंडीगढ़ का दे रहे हैं कि वहां पे ऐसी क्यों नहीं प्रॉब्लम्स आती। इसका सिंपल आंसर ये है कि यहाँ पे जो प्लानिंग चंडीगढ़ की अगर हम बात करें या अगर आप एनडीएमसी एरिया की भी Delhi में बात करें कि प्लानिंग जो होनी चाहिए वो एक फ्यूचर के लिए होती है। आफ्टर ऑल उसके अंदर प्रोजेक्शंस किए जाते हैं कि 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद और सौ, 100 साल बाद किस डायरेक्शन में, आ, चांसेस हैं सिटी की डेवलपमेंट के, कैसे सिटी डेवलप होगी। और आज की डेट में मैं देखता हूं कि बहुत जगह जो प्लानिंग के, अ, अ, अथॉरिटीज जो मीडियम लेती हैं, इतना मायोपिक रहता है कि नहीं इसको हम इतना चौड़ा नहीं बनाएंगे, नालियां इतनी बड़ी नहीं बनाएंगे क्योंकि इसमें पैसा ज्यादा लग जाएगा। तो ये जो अभी बात कर रहे हैं राजीव जी, बहुत अच्छा पॉइंट इन्होंने रेज किया है कि आंसरेबल कौन है इसमें। प्राइवेट, अ, इंडिविजुअल्स पे तो झट से फाइन लग जाते हैं हर चीज के लिए, बट इनके लिए कौन सा लॉ अप्लाई होता है? जब तक मेरे को लगता है जैसे बाकी इश्यूज में कोर्ट्स नहीं स्टेप इन करते और वो नहीं ऐ-, ऐसे इस तरीके से, अ, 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 पनिशमेंट सुनाते या एक तरीके से फाइन्स लगाते, ये चीज तो हर साल ही हम सुनते रहेंगे। तो to answer again your question, Chandigarh जैसे शहरों में फ्यूचर प्लानिंग की प्रोविजन लेके उस तरीके से डेवलपमेंट की गई है। और यहाँ पे बहुत से शहर जो हमारे हैं या छोटे नगर भी हैं, वहां पे हम उस तरीके की लॉन्ग टर्म प्लानिंग के बारे में सोचते ही नहीं हैं। और वो इसलिए है क्योंकि जो अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन है वो उस तरीके से करती नहीं, मायोपिक सोचते हैं, नहीं इसमें 10 लाख कम कर दो तो आ, आ, बजट कम रहेगा प्रोजेक्ट का, उसमें नाली बननी है नाली बाद में बन जाएगी, अभी नाली छोटी करो बाद में चौड़ी बना दी जाएगी। इस तरीके से थोड़ी ना प्लानिंग करी जाती है।
हम्म, Rajiv ji, I am sure कि काफी हुक्मरान अभी हमें सुन रहे होंगे, प्रशासन से जुड़े लोग अगर हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं, आप एक बहुत जाने माने टाउन प्लानर रह चुके हैं। इस monsoon से लेकर अगले monsoon तक, हम चलिए लंबा नहीं सोचते हैं, इस monsoon से अगले monsoon तक ही सोचते हैं, monsoon से monsoon तक शहरों की प्लानिंग में क्या-क्या शामिल होना चाहिए?
शहरों के प्लानिंग में मैडम एक इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट सिस्टम होना चाहिए कि किसी भी प्रकार से किस प्रकार हम वाटर को डाइवर्ट कर सकें ताकि किसी एरिया में फ्लडिंग ना हो। जहां पर ज्यादा फ्लडिंग होती है वहां पर हम पंप लगाएं जिससे वाटर पंप आउट करके हम किसी वाटर रिजर्वायर में स्टोर करें। तीसरी बात है, जो सीवेज सिस्टम है, जो शहरों की नालियां हैं, उसको तीन महीने पहले से ही सफाई करके रखें ताकि अगर फ्लडिंग हो तो वाटर को जाने के लिए मार्ग मिले। और चौथी बात, जब भी आप कोई भी नया डेवलपमेंट अप्रूव करें, उसमें जब तक वाटर रिजर्वेशन पॉलिसी के हिसाब से आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग नहीं करते या पानी जो जमा होता है उसका आप कोई नया तरीका नहीं अपनाते, तब तक आपको किसी भी प्रोजेक्ट का अप्रूवल नहीं दिया जाए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप शहर को रोकते हैं, ये आपकी नागरिक लोगों की ज़िम्मेदारी है और ये शहर की म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की ज़िम्मेदारी है कि शहर को अच्छी तरह चलाएँ और शहर को रहने लायक बनाएँ ताकि क्वालिटी ऑफ़ लाइफ इंप्रूव हो। छोटी सी बात, पानी फ्लडिंग हो जाती है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हॉलैंड नाम का एक देश है जो सी लेवल के नीचे है, लेकिन उनके यहाँ ऐसा कैनाल सिस्टम है, ऐसा वाटरवे सिस्टम है, ऐसा ड्रेनेज सिस्टम है, वहाँ पे कभी पानी जमता ही नहीं, क्योंकि उसको बड़ा सीरियसली लिया गया है। आपको कोई नए तरीके टेक्नोलॉजी अपनाकर पानी को किस तरह बहाव से ले जाकर दूसरी जगह हम पहुंचाएँ ताकि फ्लडिंग एक जगह ना हो। इस पर मेरे ख्याल से वाटर इंजीनियर्स, हाइड्रोलिक इंजीनियर्स को काम करना चाहिए और उनको सीरियसली, मैं तो बोलता हूँ इंसेंटिव भी देना चाहिए। अगर आपने किसी भी जगह पे फ्लड रोकने का काम किया हो तो आपको ये इंसेंटिव दिया जाता है। आपका नागरिक अभिनंदन करना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो, क्योंकि टाउन प्लानर्स जो होते हैं वो तो प्लान बनाते हैं, वो एक प्रकार का डेवलपमेंट प्लान निर्धारित करते हैं, लेकिन ऑपरेशन और मेंटेनेंस तो लोकल गवर्नमेंट ही देखती है।
हम्म। हम्म।
उसके ऊपर अगर हम प्लानर्स को बोलेंगे कि ये ऐसा करना चाहिए था, वैसा करना चाहिए था, तो ऐसा नहीं होता, तो ये गलत बात होगी।
हम्म।
प्लानर्स हमारे पास बहुत अच्छे हैं, अगर उनकी बात आप माने तो बहुत ही अच्छा प्लान तैयार करके वो दे सकते हैं ताकि किसी भी जगह फ्लडिंग ना हो।
हम्म।
केवल विश्वास की बात है, ऐसा आप उनको करने का मौका दें, बस, और कुछ नहीं।
हम्म।
बड़े साधारण सी बात है, अगर आप इस पे ध्यान दें तो इससे निपटारा हो सकता है, इसका छुटकारा पाया जा सकता है।
हम्म। बिल हम्म। हम्म।
केवल सीरियसली लेने की बात है। और मल्टी डिसिप्लिनरी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो हमारे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में अलग-अलग डिपार्टमेंट में, उसमें से एक बंदे को कोऑर्डिनेटर किया जाए जो सबसे काम करवाए ताकि फ्लडिंग किसी भी जगह किसी भी शहर में ना हो।
हम्म। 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 तो फ्लड मैपिंग जोन इसकी आवश्यकता है, वाटर मैनेजमेंट पॉलिसी, क्योंकि वाटर हार्वेस्टिंग हम स्कूलों में बच्चों को सिखाते हैं कि कैसे बारिश का पानी जो है उसको प्रॉपरली अगर हार्वेस्टिंग की जाए वही हमारे आगे काम आ सकता है। और यही बारिश का पानी जब नालियों में निकल जाता है, इस तरीके से नाली के पानी के साथ मिल जाता है, तो क्या इसका इस्तेमाल हो सकता है। तो यही सीख अगर इसको अमल में लाए अगर खुद प्रशासन भी अलग अलग जो इसके लिए जिम्मेदार हैं, तो शायद ऐसी हालत नहीं होगी सड़कों की जो हम इस बारिश में देख पा रहे हैं। अपने अपने राय रखने के लिए हमारे दोनों ही जो experts हैं, राजीव मिश्रा जी और दीक्षु कुकरेजा जी, आप दोनों का बहुत धन्यवाद करेंगे हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए।